हेलो फ्रेंड्स, JavaScript सीखने की सीरीज़ का ये सेकंड वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि JavaScript में आप किन किन तरीकों से अपने आउटपुट को प्रिंट करवा सकते हैं। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि वेरिएबल कैसे बनाते हैं JavaScript में, डेटा टाइप कौन कौन से हैं JavaScript में। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं micro solution. फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने इससे पहला जो वीडियो है यानी फर्स्ट वाला वीडियो वो नहीं देखा तो उस पर मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया था। फर्स्ट वीडियो जरूर देख लें अगर आप बिगनर्स हैं तो। साथ ही आप H T M L, C S S की भी प्रैक्टिस करके आएँ, अन्यथा आपको समझने में बहुत प्रॉब्लम आएगी। एक रिक्वेस्ट और मैं आपसे करूंगा कि अगर आप एक बार वीडियो को देखना स्टार्ट कर देते हैं तो केवल कमेंट करके ना जाएँ, वीडियो को पूरा देखें। उससे होता ये कि वीडियो को वॉच टाइम नहीं मिलता। अगर आप वहीं से बैक कर देते हैं कमेंट करने के बाद तो फिर रिकमेंडेशन वगैरह में भी नहीं जाता है वीडियो, क्योंकि वॉच टाइम वीडियो को मिलता नहीं है। उससे जिन लोगों को इसकी रिक्वायरमेंट है उन तक भी वीडियो नहीं पहुँच पाता। तो केवल कमेंट करने के लिए वीडियो को ना देखें। तो चलिए अब हम जानते हैं कि JavaScript में जो तरीके हैं जिनसे हम अपने आउटपुट को प्रिंट करा सकते हैं, उनमें से जो फर्स्ट तरीका है वो है डॉक्यूमेंट डॉट राइट यानी राइट फंक्शन। अब यहाँ पर अगर मैं कई बार फंक्शन को मेथड बोल दूँ तो आप कंफ्यूज मत होना, मेथड और फंक्शन एक ही चीज़ होता है। तो यहाँ पर राइट फंक्शन ऑलरेडी वैसे तो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में यूज़ करके दिखाया था, बट अगेन मैं आपको यूज़ करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैंने पीडीएफ फाइल कंप्लीट बना ली है, पहले तैयारी करके रखी है ताकि मैं काफ़ी सारा टाइम सेव कर पाऊँ और वीडियो छोटा बने। तो यहाँ पर मैं सीधे वी एस कोड में जाऊँगा और यहाँ पर मैं एक फाइल को क्रिएट करूँगा और फाइल को मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ। पहले तो नंबर डाल देता हूँ, नंबर थ्री नंबर की फाइल है, उसके बाद फाइल को नाम दे देता हूँ राइट फंक्शन। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो थर्ड नंबर की फाइल है जिसका कि नाम है राइट फंक्शन, ये बना ली है। अब मैं शिफ्ट के साथ वन नंबर का बटन दबाऊंगा ताकि मैं एच टी एम एल का जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसे लेकर आ पाऊँ। तो अब मैंने एंटर कर दिया है और यहाँ पर जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो मुझे मिल गया है, जिसे स्केलेटन आप बोल सकते हैं। अब देखो यहाँ पर जहाँ टाइटल लिखा हुआ है, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, टाइटल में एक टाइटल लिख देता हूँ ताकि अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यूज़ ऑफ राइट फंक्शन। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया use of write function, title मैंने दे दिया है। मैं बॉडी टैग के अंदर आता हूँ और यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट टैग स्टार्ट करता हूँ। ओके, मैंने स्क्रिप्ट टैग स्टार्ट करा है और इसके अंदर मैं लिखूंगा डॉक्यूमेंट और यहाँ से मैंने सेलेक्ट करके टैब दबाया, उसके बाद मैंने डॉट लगाया और यहाँ पर मैंने राइट फंक्शन सेलेक्ट कर लिया। अब राइट फंक्शन क्या करता है कि आप इसके अंदर कोई भी टेक्स्ट प्रिंट करवा सकते हैं या आप कोई कैलकुलेशन वगैरह उसको प्रिंट करा सकते हैं या वेरिएबल से डेटा को लेकर आ सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको इससे प्रीवियस वाले वीडियो में तो टेक्स्ट प्रिंट करना तो बता ही दिया था। अब यहाँ पर देखो हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने फाइव प्लस टू ऐड कर लिया। अब मैं इसका आउटपुट देख सकता हूँ। अब देखो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक बार और राइट फंक्शन यूज़ करके दिखाता हूँ ताकि टेक्स्ट भी मैं आपको हाथों हाथ दिखा पाऊँ कि टेक्स्ट कैसे प्रिंट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने डॉक्यूमेंट डॉट राइट यहाँ पर फंक्शन यूज़ किया और डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको टेक्स्ट लिखना है। कैलकुलेशन कभी भी डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर नहीं आएगी, वेरिएबल का नाम कभी भी डबल इन्वर्टेड कॉमा में नहीं आएगा, ओनली टेक्स्ट आएगा।
तो यहाँ पर हम वेलकम प्रिंट कर लेते हैं ओनली, ठीक है, और यहाँ लास्ट में सेमीकोलन लगा देते हैं और ये हमारा काम ख़त्म हो गया। अब मैं इसे सेव करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करूँगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर देखो सेवन भी प्रिंट हुआ है, वेलकम भी प्रिंट हुआ है। अब अगर आपको इनके बीच में स्पेस चाहिए या आपको नई लाइन से चालू करना है तो इसके लिए फिर आपको एच टी एम एल के टैग यूज़ करने पड़ेंगे इसके बीच में। कैसे करते हैं वो भी मैं भी आपको बता दूंगा। ओके, तो मैं यहाँ पर सेव करता हूँ। देखो मैंने बी आर टैग का यूज़ करा है, आपको मालूम है अगर एच टी एम एल आता है आपको तो कि इससे क्या होता है, नई लाइन से स्टार्ट हो जाता है। मैंने सेव किया और अब आपको आउटपुट दिखा देता हूँ मैं। तो यहाँ पर देखो सेवन और वेलकम अलग अलग हो गया है। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप राइट फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। अब जो फ्रेंड्स नेक्स्ट तरीका है वो है इनर एच टी एम एल का यूज़ करके। देखो इनर एच टी एम एल में क्या करना है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर ये स्केलेटन तो हम लेकर आ ही जाएंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर समझना है। देखो यहाँ पर बॉडी टैग के अंदर मैंने एच वन टैग और इसके अंदर मैंने एक आईडी को क्रिएट करा हुआ है। ये सीएसएस से होता है, अगर आपको सीएसएस नहीं आती तो फिर प्रॉब्लम आएगी, इसलिए आप एचटीएमएल और सीएसएस सीख लो। तो यहाँ पर मैंने एच वन टैग के लिए एक आईडी सेट कर दी है डेमो, यानी मैंने एक आईडी बना दी, ठीक है, एच वन टैग क्लोज कर दिया। अब अगर मैं इस आईडी को जहाँ भी यूज़ करूँगा, जिसके भी साथ यूज़ करूँगा, वो हेडिंग बनकर आएगा, क्योंकि मैंने ये आईडी हेडिंग टैग के लिए बनाई है। ओके, अब स्क्रिप्ट टैग के अंदर मैंने देखो यहाँ पर डॉक्यूमेंट का इस बार जो मैंने मेथड यूज़ करा यानी फंक्शन यूज़ करा है वो यूज़ करा गेट एलिमेंट बाय आईडी। अब गेट एलिमेंट बाय आईडी जो फंक्शन है इसके अंदर मैंने आईडी बता दी, जो ऊपर आईडी क्रिएट करी थी ना डेमो, वो मैंने यहाँ पर बता दी, ठीक। अब इससे क्या होने वाला है, इससे ये होने वाला है कि अब आगे जो भी मैंने कैलकुलेशन वगैरह करी हुई है वो हेडिंग बनकर आएगी। तो आप तो ये समझें कि गेट एलिमेंट बाय आईडी यानी आईडी मैंने यहाँ पर बताई, उसके बाद डॉट इनर एचटीएमएल, मैंने कौन सा तरीका यूज़ कर रहा हूँ, इनर एचटीएमएल, तो ऐसे लिखना पड़ता है इनर एचटीएमएल। इसके बाद इक्वल लगाकर आप जो भी करना चाहें, तो यहाँ पर मैंने कैलकुलेशन कर दी फाइव प्लस टू, तो यहाँ पर इसका आउटपुट आ जाएगा। तो चलो मैं आपको इसको दिखा देता हूँ एक बार। ओके, तो मैंने यहाँ पर वी एस कोड ओपन कर लिया है। यहाँ पर मैं एक नई फाइल अगेन क्रिएट कर लेता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। तो यहाँ पर मैं फोर नंबर की फाइल बनाता हूँ और यहाँ पर इसका नाम रख देता हूँ इनर एचटीएमएल। ओके, तो मैंने यहाँ पर देखिए फोर नंबर की फाइल बना ली, इसका नाम रख दिया इनर एचटीएमएल और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ उस कोड को टाइप कर देता हूँ। ओके, तो देखिए यहाँ पर मैंने कोड को लिख दिया है, कोड आपको दिखाई भी दे रहा होगा। देखिए कंप्लीट कोड है, वही है जो अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया। स्क्रिप्ट टैग के अंदर देखिए मैंने dot get element by I D और यहाँ पर आईडी बता दिए, डॉट इनर एचटीएमएल उसके सामने कैलकुलेशन कर दिया। अब अगर मैं इसे सेव करके आपको इसका आउटपुट दिखाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करता हूँ, तो यहाँ ओके, तो यहाँ पर देखिए आप आउटपुट में सेवन आ चुका है और सेवन कैसा आया, हेडिंग बनकर आया है। क्यों बनकर आया एक बार और समझ लो, क्योंकि यहाँ पर हमने हेडिंग के लिए आईडी सेट करी थी और गेट एलिमेंट बाय आईडी के अंदर हमने आईडी बता दी, ठीक है। तो ये भी एक तरीका होता है आउटपुट को प्रिंट कराने का। आगे मैं बहुत यूज़ करने वाला हूँ, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं केवल अभी आपको कौन-कौन से वेज हैं जिनसे आप प्रिंट करवा सकते हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। अब देखिए फ्रेंड, इसके बाद जो नेक्स्ट तरीका है वो है अलर्ट फंक्शन का यूज़ करके। बहुत ही सिंपल है, बट अब ये ज़्यादा यूज़ में भी नहीं आता। तो यहाँ पर देखो क्या करूँगा मैं, आ, इसे कॉपी कर लेता हूँ और वहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। बहुत ज़्यादा टाइम बच जाएगा इससे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी सब आपके लिए पहले ही तैयार कर लिया था ताकि मैं आपके लिए टाइम बचा पाऊँ। ओके तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अगेन वी एस कोड को ओपन कर लिया है और यहाँ पर अब क्या करते हैं, हम एक नई फाइल बना लेते हैं। फाइल को नाम दे देते हैं फाइव और यहाँ पर फाइल के अंदर हम लिख देते हैं, हम अलर्ट यूज़ कर रहे हैं तो हम अलर्ट ही लिख देते हैं dot H T M L. Okay, enter कर दिया मैंने यहाँ पर। यहाँ पर मैं स्केलेटन ले आता हूँ, पहले एंटर करता हूँ मैं, स्केलेटन आ गया है। और यहाँ पर क्या करते हैं हम, तो यहाँ पर हम लिखेंगे जहाँ लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट, इसको हटाते हैं और यहाँ पर टाइटल लिख देते हैं यूज़ ऑफ अलर्ट। और यहाँ पर हम बॉडी में जाते हैं और स्क्रिप्ट टैग टाइप करते हैं। स्क्रिप्ट टैग लगाने के बाद देखो यहाँ पर हम लिखेंगे अलर्ट। यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर आप जो भी प्रिंट करवाना चाहते हैं वो आप लिख सकते हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। तो मैंने ये लिख दिया, उसके बाद बाहर से लगा दें सेमी कॉलन। यहाँ पर हमने लिख दिया वेलकम टू JavaScript और यहाँ पर मैं इसे सेव करके इसका आउटपुट दिखाता हूँ आपको। राइट क्लिक करता हूँ और ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखो एक अलर्ट बॉक्स बन के आया और इसके अंदर वो, अ, टेक्स्ट लिखा हुआ है जो आपने वहाँ पर शो करा है, ठीक है। तो इस तरह से आप अलर्ट का यूज़ कर सकते हैं। वैसे इसका ज़्यादा यूज़ होता नहीं है अब। इसके बाद जो नेक्स्ट तरीका वो है कंसोल का यूज़ करके, और ये अभी सबसे ज़्यादा यूज़ में लाया जाता है। अगर आप JavaScript में काम कर रहे हैं और आप आउटपुट को देखना चाहते हैं तो आप कंसोल का ही यूज़ करेंगे। आगे से आगे से मैं भी कंसोल का यूज़ करके आपको आउटपुट दिखाऊंगा। उससे देखो बेनिफिट ये होता है कि जो भी एरर वगैरह आती है वो हमें ईजिली शो हो जाती है। क्या कह रहा हूँ मैं, इसे आपको अभी प्रैक्टिकल के जरिए समझाता हूँ, ठीक है। तो क्या करते हैं हम, सबसे पहले तो एक नई फाइल बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक नई फाइल क्रिएट करता हूँ। फाइल को नाम दे देता हूँ प्रिंट इन कंसोल, 6 नंबर की फाइल है। ओके, तो मैंने यहाँ पर 6 नंबर की फाइल बना ली है जिसका कि नाम है प्रिंट इन कंसोल। और यहाँ पर मैं सबसे पहले एक बेसिक स्ट्रक्चर तो ले आऊँ ताकि टाइम बच जाए। तो यहाँ पर देखो स्केलेटन आ चुका है और यहाँ पर मैं टाइटल रिमूव करता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिंट इन कंसोल। अब देखो यहाँ पर बॉडी टैग के अंदर मैं क्या करता हूँ, स्क्रिप्ट टैग स्टार्ट करता हूँ और कंसोल के साथ मैं जो भी, अ, फंक्शन यूज़ करके देखना चाहता हूँ वो आपको भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखो फ्रेंड्स, बॉडी टैग के अंदर मैंने क्या करा है, अ, कंसोल के अंदर मुझे ये कुछ यूज़ करने थे फंक्शन, तो ये मैंने यहाँ पर टाइप कर दिए हैं। और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, अ, देखो मैं आपको समझा देता हूँ एक एक करके। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसे कमेंट बनाया हुआ है, इसे कमेंट से हटा देता हूँ। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लॉग मेथड यूज़ करा है और इस मेथड का यूज़ करके मैं क्या करता हूँ, कंसोल में अपने आउटपुट को देखूंगा। तो यहाँ पर ऐसे लिखना होता है कंसोल डॉट लॉग और उसके बाद आप जो भी कैलकुलेशन करना चाह रहे हैं या जो भी आप आउटपुट देखना चाहते हैं वो यहाँ पर लिख दो। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया ब्रैकेट के अंदर टू प्लस एट।
अब मैं अगर इसे रन करके आपको आउटपुट दिखाऊं तो देखो क्या होगा। मैंने राइट क्लिक करा और यहाँ पर ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करा तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं आया। रीज़न है इसके पीछे, क्योंकि हमने प्रिंट कहाँ करा है, कंसोल में, हमने इसे कंसोल में चलाया है। और आगे से मैं अब सारे आउटपुट जो भी आपको अगर कुछ कैलकुलेशन वगैरह करके दिखाऊंगा वो मैं कंसोल पर ही दिखाऊंगा, ताकि अगर कोई एरर आती है तो वो हमें शो हो जाए, क्योंकि यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट राइट जो है वो एरर वगैरह शो नहीं कर पाता। ठीक है, तो यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं आया। अब आउटपुट कहाँ आएगा, देखो जो भी हमने फाइल ओपन करी है ना, इस फाइल में ही राइट क्लिक करना है, जिसमें आपने कंसोल डॉट लॉग फंक्शन को यानी लॉग मेथड को यूज़ करा है, उसी फाइल के अंदर, यानी ये जो मैंने ब्राउज़र में लोड करी है ना फाइल को, इसी फाइल के अंदर आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर इंस्पेक्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा कंसोल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आपको आउटपुट दिखाई देगा टेन, तो यहाँ रन होगा वो, कंसोल के अंदर आपको आउटपुट दिखाई देगा। अगर यहाँ पर आपको एरर वगैरह दिखाई दे रही है तो यहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं, यहाँ से क्लियर के लिए है। दोबारा रिफ्रेश करता हूँ तो देखो दोबारा आउटपुट आ गया। तो इस तरह से आप कंसोल पर कुछ भी प्रिंट कर सकते हो। जैसे देखो मैं आपको यहाँ पर एक और बार प्रिंट करके दिखा देता हूँ। मैं लिखूंगा कंसोल और उसके बाद डॉट लॉग और उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा में मैं लिखूंगा वेलकम टू JavaScript और सेमी कोलन लगा देता हूँ और राइट क्लिक करके मैं आपको आउटपुट दिखाऊँ और इससे पहले सेव कर दूँ। और राइट क्लिक करके दोबारा आउटपुट देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने फाइल को ऑलरेडी ओपन करा हुआ है, तो वहाँ ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो गया होगा। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं टेन, टेन भी प्रिंट हुआ है, उसके बाद वेलकम टू JavaScript ये भी प्रिंट हुआ है। तो जो आप कंसोल से लॉग कराते हैं वो आपको आउटपुट कंसोल के अंदर ही दिखाई देगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर मैं इन दोनों को कमेंट बनाता हूँ और क्या करता हूँ, इसके नीचे वाले को कमेंट को हटा देता हूँ इसको, ताकि मैं इसको एक्सप्लेन कर पाऊँ। अब इस बार कंसोल का मैं जो यूज़ करूँगा वो है वार्निंग मेथड। अब ये वार्निंग के लिए पूरा नहीं लिखना है आपको, वॉर लिखना है, W A R N warn लिखना है ओनली। ठीक है, क्योंकि यही नाम से मेथड बनाया हुआ है, तो यहाँ पर एक्चुअल में ये यूज़ में लाया जाता है। अगर आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हो उसके अंदर अगर आपको वार्निंग वगैरह शो करवानी है तो आप यहाँ पर कंसोल डॉट वार्न लिखेंगे और उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आप जो भी अपना वार्निंग मैसेज लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। ये आपको कंसोल में डिस्प्ले हो जाएगा जब कोई वार्निंग आप शो करवाना चाहेंगे। सेम ऐसे ही एक एरर नाम का मेथड है, इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका भी मैं पहले कमेंट हटा देता हूँ और यहाँ पर देखो कंसोल डॉट एरर। तो एरर मेथड का काम है कि आप ब्रैकेट के अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो भी एरर मैसेज शो करना चाहो वो कर सकते हो। वार्निंग और एरर में डिफरेंस है, दोनों अलग अलग तरह की दिखाई देगी। देखो मैं आपको बता देता हूँ वार्निंग और एरर। मैंने इसे सेव किया फाइल को। वार्निंग में देखो आपको ऐसा सिंबल दिखाई देगा, ये वार्निंग है, और एरर में आपको ऐसा सिंबल दिखाई देगा। तो अभी जो हमने उसके अंदर टेक्स्ट लिखा हुआ था वही टेक्स्ट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर एरर की स्पेलिंग में आप ई लगा लेना, ठीक है। तो यहाँ पर एरर की spelling E double R O R होगी।
तो माइंड मत करना, नहीं तो कमेंट करके मुझे याद दिलाया जाता है। कई बार ऐसा होता है कुछ गलती हो जाती है तो कुछ स्टूडेंट होते हैं उनको ऐसा लगता है कि मैंने गलती कर दी, अब तो बहुत बड़ा गुनाह हो गया मेरे से, तो मुझे कमेंट करके याद दिलाते सर टाइम स्टैम्प के साथ आपने फलाने टाइम स्टैम्प पर यह गलती कर दी है। तो भैया हम भी इंसान हैं यार, हमसे भी गलती हो सकती है। तो यहाँ पर मैंने इसे सही कर दिया है और आपको समझ में आ गया कि इसका काम और इसका काम क्या है। आप चाहें तो ऐसे वार्निंग मैसेज शो करवा सकते हो और एरर शो करा सकते हैं। कुल मिलाकर हमने देखा कि कंसोल में हम कैसे प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आगे चल के मैं कंसोल डॉट लॉग का काफ़ी यूज़ करने वाला हूँ, तो इसका भी आपको यूज़ करना आना चाहिए। बस उसके लिए आप क्या करेंगे, एक बार फाइल को ओपन कर लेना ब्राउज़र में, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाके, और उसके बाद आप कंसोल में चले जाना। अब फ्रेंड्स हम बात करेंगे JavaScript के अंदर कमेंट्स की। तो देखो कमेंट्स क्या होता है, कमेंट्स बहुत काम में आता है जब आप क्या कर रहे हैं, कोई बड़ा कोड लिख रहे हैं, कोई प्रोग्रामिंग कर रहे हैं या सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, तो उसके अंदर अगर आप क्या कर रहे हैं किसी कोड को एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि ये आपने कोड, ये लाइन किस काम के लिए लिखी है, ये फंक्शन आपने क्यों लगाया है, उसको एक्सप्लेन करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट ऐसे एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं कि जो भी उसका यूज़ है, क्योंकि कोई भी एक्स्ट्रा लाइन अगर आप लिखते हो तो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का इंटरप्रेटर, कंपाइलर अगर उसे कन्वर्ट नहीं कर पाता मशीन की लैंग्वेज में, तो वो उस लाइन में एरर दे देता है। तो आप एरर से बचना चाहते हैं और आप क्या करना चाहते हैं, एक्सप्लेन भी करना चाहते हैं, तो फिर आप कमेंट के थ्रू एक्सप्लेन करेंगे, डायरेक्ट लिख देंगे तो फिर एरर आएगी। तो यहाँ पर दो तरीके हैं, लगभग सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आपको ये दो तरीके मिल जाएंगे, सिंगल लाइन कमेंट और मल्टी लाइन कमेंट। सबसे पहले सिंगल लाइन कमेंट यूज़ करके देख लेते हैं। देखो ये सिंगल लाइन कमेंट मैंने यूज़ कर रखा है यहाँ पर, ये सिंगल लाइन ही है। एक नई फाइल बनाता हूँ और यहाँ पर मैं, अ, फाइल को नाम दे देता हूँ नंबर सिक्स है, नंबर सेवन, और यहाँ पर कमेंट। ओके, मैंने यहाँ पर फाइल बना ली comments dot H T M L, और यहाँ पर मैं बेसिक स्केलेटन लेकर आ चुका हूँ। और यहाँ पर मैं टाइटल को भी चेंज कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कमेंट्स इन JavaScript. ओके, अब मैं बॉडी टैग में आ गया हूँ और यहाँ पर मैं टाइप करूँगा स्क्रिप्ट टैग। अब जैसे मुझे मान लो, अ, एक कोई सिंगल लाइन है, इसे एक्सप्लेन करना है। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट करा, अभी आगे चल के मैं आपको बताने वाला हूँ, ये वेरिएबल है और यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल बनाया ए। अब मुझे एक्सप्लेन करना है कि इट इज़ अ वेरिएबल या दिस इज़ वेरिएबल, तो मैं इस सिंगल लाइन है ना, ये एक ही लाइन को एक्सप्लेन करना है, तो मैं यहाँ पर सिंगल लाइन कमेंट यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर मैंने दो बार फॉरवर्ड स्लैश लगाया और यहाँ पर मैं लिख दूंगा दिस इज़ वेरिएबल, ठीक है, दिस इज़ वेरिएबल लिख दिया मैंने। अब एक और होता है मल्टी लाइन कमेंट। अब जैसे मैंने यहाँ पर कुछ कैलकुलेशन कर ली, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर इसे लिख लिया। अब देखो फ्रेंड्स क्या होता है, कई बार हमें किसी कोड को एक साथ पूरा कमेंट बनाना है, तो हम बार-बार सभी लाइंस के सामने ये सिंगल लाइन कमेंट यूज़ करने की जगह क्या करते हैं, यहाँ पर पूरा एक साथ कमेंट बनाना चाहेंगे तो कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले लगाएंगे हम फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद स्टार, उसके बाद जहाँ तक आपको कमेंट बनाना है वहाँ तक रख लें। उसके बाद देखो इसके नीचे ले लेता हूँ, यहाँ पर मैंने स्टार लगाया फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाया, तो ये हो गया मल्टी लाइन कमेंट। आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा ही कमेंट बना दिया। अगर किसी एक लाइन को एक्सप्लेन करना है तो आप एक लाइन में ऐसे कमेंट बना सकते हैं, डबल बार फॉरवर्ड स्लैश लगा दो, और अगर आपको मल्टी लाइन कमेंट बनाना है सभी को तो ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। ये सिंटेक्स था और मैंने आपको एग्जाम्पल भी बता दिया।
देखिए मैंने यहाँ पर भी एक्सप्लेन किया हुआ है, तो कुछ इस तरीके से आप मल्टी लाइन कमेंट बना सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं JavaScript के अंदर वेरिएबल की। देखिए Variables क्या होते हैं? Variables are containers, you can say like a box for storing data. Variable क्या होता है? एक तरह से डेटा को स्टोर करने के लिए कंटेनर्स हैं। लाइक आप ऐसे कह सकते हो कि आपने अपने घर में अलग-अलग टाइप के बॉक्सेस बना रखे हैं, उनके अंदर आप अलग-अलग आइटम्स को स्टोर करते हैं। जैसे मैंने अपने घर में टूल्स को अरेंज करने के लिए एक अलग बॉक्स रखा हुआ है और कुछ अदर काम के लिए मैंने अदर टाइप के जो आइटम्स हैं उनको अरेंज करके रखने के लिए एक बॉक्स अलग रखा हुआ है। ऐसे मेरे पास काफ़ी सारे बॉक्सेस हैं जिनमें मैं अलग-अलग टाइप के आइटम्स को रखता हूँ, ताकि जब भी मुझे किसी भी चीज़ को ढूंढना है मुझे ईजिली मिल जाए। उसी तरीके से आप समझ सकते हैं कि प्रोग्रामिंग के अंदर वेरिएबल बॉक्सेस होते हैं जो वैल्यू को स्टोर करने के लिए बनाए जाते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो आपको बात बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप अपने JavaScript प्रोग्राम से कोई कैलकुलेशन वगैरह करना चाहते हैं तो उस केस में आपको सबसे पहले वेरिएबल बनाने पड़ेंगे, यानी वो बॉक्स बनाना पड़ेगा, वो एरिया क्रिएट करना पड़ेगा जिसके अंदर जाकर डेटा स्टोर हो। तो यहाँ पर JavaScript में वेरिएबल को बनाने के लिए चार तरीके दिए गए हैं। आप इन चारों में से किसी भी तरीके का यूज़ करके वेरिएबल बना सकते हैं, लेकिन चारों टाइप के वेरिएबल आप इनमें से जो भी तरीका यूज़ करेंगे उनसे जो भी वेरिएबल बनेगा वो अपने आप में एक अलग डेफिनेशन रखता होगा। तो यहाँ पर मैं बात को आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर करूँगा अभी। तो सबसे पहले आप देखो यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल बनाया हुआ है। तो अगर आप वर कीवर्ड का यूज़ करके वेरिएबल बनाते हैं तो फिर आपको क्या डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा वो आप समझ लें। जैसे मान लो वेरिएबल आप बना रहे हैं, आपने लिखा वर और ए, ठीक है, एक वेरिएबल और आपने बना लिया यहाँ पर, मान लो जैसे एक वेरिएबल तो ये हो गया, एक और आपने बना लिया var b equal to three. यहाँ पर इसके अंदर हमने टू स्टोर किया हुआ है, ये वाला जो ए हमारा वेरिएबल है ना, इसके अंदर हमने टू स्टोर कर रखा है, ठीक। तो यहाँ पर ए के अंदर तो है हमारा ये एक बॉक्स है ए, इसके अंदर टू स्टोर है, एक और बी हमने बॉक्स बनाया, इसके अंदर थ्री स्टोर है। ऐसा लिखने से बॉक्स बनता है, ओके। समझ लो कि मेमोरी में एक एरिया क्रिएट हो गया जिसके अंदर ये वैल्यूज स्टोर है। पहली लाइन ये बना, दूसरी लाइन ये बना, लेकिन जब तीसरी बार हमने वर कीवर्ड का यूज़ करके वेरिएबल बनाया तो उस केस में हुआ ये है, ये एक और बन जाएगा। अगर हमने वार कीवर्ड का यूज़ करके वेरिएबल बनाया तो होगा ये कि ए के अंदर दोबारा से वैल्यू इनिशियलाइज हो जाएगी, यानी एक नया वेरिएबल बनेगा ए, इसके अंदर फाइव चला जाएगा, ठीक है। अब जो आपने बाद में वेरिएबल बनाया है ना वही यूज़ में आएगा, बाकी पहले बना हुआ वेरिएबल इसका अस्तित्व खत्म हो गया। अब ये ए प्लस बी आपने लिखा c equal to A plus B, तो ये वाला नहीं काम करेगा, इन दोनों के बीच में एडिशन होगा, इस ए और इस ए, इस बी के बीच में एडिशन होगा, ठीक है। तो एक और वेरिएबल हमने बना रखा है वर्ड से, वो है सी, इसके अंदर चला जाएगा 8, क्योंकि प्रोग्रामिंग के अंदर ये असाइनमेंट ऑपरेटर इक्वल, इसका काम होता है इधर जो भी लिखा हुआ है इसको सोल्व करके स्टोर करा देना, तो सी में 8 आ जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर ये समझाने वाला हूँ कि अगर आप वर्ड से वेरिएबल बनाते हैं और बाद में आप बाय मिस्टेक दोबारा से सेम नाम का वेरिएबल क्रिएट कर देते हैं तो वेरिएबल बन जाता है और उसके अंदर वैल्यू स्टोर हो जाती है। तो जब आप बड़ी प्रोग्रामिंग कर रहे होंगे उस केस में ऐसा करना बहुत गलत हो जाएगा, क्योंकि उससे डेटा ओवरराइट हो जाएगा और गलत आउटपुट आ सकता है। यहाँ तो आपको दिखाई दे रहा था कि आपने दोबारा बना लिया, लेकिन कई बार जब हम बड़ी प्रोग्रामिंग करते हैं तो हमें पता नहीं चलता, हम बाय मिस्टेक ऐसा काम कर लेते हैं जो कि एक गलत है। तो उस केस में वेरिएबल ऐसे नहीं बनाए जाते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर एक बात और बता दूं, आप बिगनर हैं, आप JavaScript या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पहली बार समझ रहे हैं, H T M L C S S आपको आती है, उस केस में आपको हो सकता है कि वेरिएबल बनाने का रूल ना पता हो। देखो वेरिएबल बनाने का रूल होता है, रूल भी मैं यहाँ पर आपको साइड में बता रहा हूँ इस जगह पर कि वेरिएबल का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे आपने ए बी सी ये रखा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप 1 2 3 ये वेरिएबल का नाम नहीं रख सकते हैं, ये नहीं चलेगा। आप वन ए ये वेरिएबल भी नहीं बना सकते, ये भी नहीं चलेगा। हाँ, आप ए वन बना सकते हो, आप ए टू बना सकते हो, ये चल जाएगा, ठीक है। आप कीवर्ड होते हैं इसके अंदर, जैसे वर है, लेट है, कॉन्स्ट है, उनके नाम से वेरिएबल नहीं बना सकते, नंबर के नाम से वेरिएबल नहीं बना सकते। बाकी फिर आप इस तरीके से बना सकते हो और अल्फ़ाबेट को मिलाकर भी आप वेरिएबल बना सकते हो, जैसे एज, इसमें 3 अल्फ़ाबेट है, ए जी ई एच, ये भी वेरिएबल है, ये भी चलेगा। ऐसे आप वेरिएबल को बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको समझा रहा था कि वर से तो आपने वेरिएबल बनाना सीख लिया, लेकिन लेट से कैसे बनाएंगे, और लेट से बनाने पर आपको काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं और सबसे अच्छा तरीका यही है लेट से बनाएं। देखो लेट से आपने एक वेरिएबल बनाया, यहाँ लिखा हुआ है let A equal to two, तो इस लाइन को जब आप लिखेंगे तो मेमोरी के अंदर एक वेरिएबल बनेगा ए, इसके अंदर 2 स्टोर हो जाएगा। आपने लिखा let B equal to 3, memory के अंदर एक ब्लॉक बनेगा, एक बॉक्स बनेगा जिसका कि नाम होगा बी और इसके अंदर स्टोर हो जाएगा 3। अब आपने यहाँ पर दोबारा से लिखा let A equal to 5, तो इस लाइन में भी एरर आ जाएगी और इस लाइन में भी एरर शो होगी और एरर कहेगी कि आप एक बार बनाए गए वेरिएबल को दोबारा नहीं बना सकते, ये ए दोबारा नहीं बनाया जाना चाहिए था। एरर ऐसे बताएगी कि ए बनाया नहीं जाना चाहिए था। तो उस केस में आपको पता लग जाएगा बाय मिस्टेक अगर आपने ए को दोबारा से बना लिया, आप बनाना तो नहीं चाहते थे, आप भूल गए कि क्या मैंने उस नाम से वेरिएबल ऊपर बना रखा है या नहीं। जब बड़ी प्रोग्रामिंग करेंगे तो आप भूल जाएंगे, यहाँ तो 3-4 वेरिएबल ही हैं, लेकिन जब आप आगे प्रोग्रामिंग करना सीख जाएंगे तब काफ़ी सारे वेरिएबल बनाए जाते हैं। तो उस केस में हम भूल जाते हैं कि किस नाम से ऑलरेडी हमने वेरिएबल बना रखा है, तो हमें एरर मैसेज में शो हो जाएगा अगर हमने लेट से बना रखा है तो ये पता लग जाएगा कि ए ऑलरेडी बनाया जा चुका है। लेकिन अगर वर से बना रखा होता तो हमारे सामने कोई एरर मैसेज नहीं आता। उस केस में बाय मिस्टेक डेटा जाकर स्टोर हो जाता और गलत आउटपुट आता, फिर हम ढूंढते रहते कि गलत आउटपुट क्यों आ रहा है। लेकिन लेट से बनाने पर वेरिएबल क्रिएट नहीं होता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो वेरिएबल क्रिएट होगा ही नहीं, एरर आएगी तो आपको ये इसको इस लाइन को हटाना पड़ेगा। अगर आप इस लाइन को लिखकर रन कराने की कोशिश करेंगे तो आउटपुट नहीं आएगा। इसको हटाते हैं तो फिर आउटपुट आ जाएगा। आप सी को प्रिंट करेंगे तो एट प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि सी के अंदर ये ए और बी की वैल्यू चली जाएगी। सॉरी, एट प्रिंट नहीं होगा। यहाँ पर अगर इसको हटा देते हैं तो यहाँ पर इसके अंदर फाइव जाएगा और फाइव प्रिंट हो जाएगा, लेकिन हटाओगे तभी चलेगा ये। इसके बाद जो लास्ट तरीका है वो है हमारा यूजिंग नथिंग बट। उससे पहले मैं इसमें एक चीज़ और समझाता हूँ आपको। अगर आपने लेट से बनाया ही नहीं, जैसे मान लो इस लेट को हटा दिया, लेकिन दोबारा आपने लिखा ए इक्वल टू फाइव, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो तो चल जाएगा, क्योंकि वेरिएबल की वैल्यू तो बदली जा सकती है ना साहब। वेरिएबल का मतलब ही होता है जिसकी वैल्यू चेंज होती जाती हो। अगर आप वेरिएबल की हिंदी ट्रांसलेशन देखेंगे तो उसका मतलब होता है चेंजेबल, मतलब जिसकी वैल्यू बदली जा सकती हो, ठीक है। तो वेरिएबल, तो ए की वैल्यू फाइव हो जाएगी। अब अगर ए की वैल्यू फाइव हो गई तो फिर आउटपुट एट आएगा। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना, लेट से वेरिएबल बनाते हैं तो वेरिएबल बनता नहीं है, लेकिन लेट हटा दोगे तो दोबारा वेरिएबल में वैल्यू तो जा सकती है साहब, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मेरे को आपको बताना था, लेकिन क्यों अभी मैं आपको कॉन्स्ट समझाऊंगा जब इसका आपको पता होना जरूरी है इस बात का, अभी मैं आपको समझा दूंगा। और इसके बाद जो थर्ड तरीका वेरिएबल बनाने का वो है यूजिंग नथिंग। इसका मतलब है कि आप बिना कुछ लगाए भी वेरिएबल बना सकते हैं। जैसे आपने बनाया इक्वल टू टू, तो यहाँ पर ए बन गया, इसमें टू स्टोर हो गया। फिर आपने बनाया बी, बी इक्वल टू आपने थ्री लिखा तो बी में यहाँ पर थ्री स्टोर हो गया। अगेन आपने इक्वल टू फाइव लिखा तो यहाँ पर फिर से ए के अंदर वैल्यू चली गई क्या फाइव, लेकिन नया नहीं बनेगा, इसके अंदर फाइव चली जाएगी, ठीक है। अब अगर मैं इसका आउटपुट देखूँ, यहाँ पर ए प्लस बी हो रहा है तो आउटपुट आएगा यहाँ पर एट, क्योंकि सी में क्या गया है एट, तो एट आउटपुट के रूप में यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा, एट आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप कुछ नहीं लगाते हैं ओवरराइट हो जाएगा, तो ये भी एक सही तरीका नहीं है, सही तरीका लेट वाला ही है। इसके बाद एक लास्ट तरीका, और ये बहुत काम आता है, ठीक है, इससे भी जरूरत पड़ती है कई बार वेरिएबल को बनाने की, वो है कॉन्स्ट। कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ करके। अब देखो कॉन्स्ट कीवर्ड से अगर आप वेरिएबल बनाते हैं तो वेरिएबल रीअसाइन नहीं होता और रीडिक्लेयर नहीं होता। फ़ायदा देखो, इसमें एक नई चीज़ मिली है आपको। रीडिक्लेयर तो वो भी नहीं हो रहा था, कौन सा लेट वाला, लेकिन वहाँ पर ये हो रहा था कि आप वेरिएबल की वैल्यू को दोबारा से इनिशियलाइज करते हो तो हो रही है। देखो यहाँ पर हो रहा ना इक्वल टू फाइव, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेट हटा दो, वेरिएबल की वैल्यू बदली जा सकती है। लेकिन कॉन्स्ट में ऐसा नहीं है, कॉन्स्ट में वैल्यू भी नहीं बदली जाएगी। कैसे?
देखो मैंने एक पी आई नाम का वेरिएबल बनाया, पी आई एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू है 3.14, बट काहे से बनाया, कॉन्स्ट कीवर्ड से। ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट मतलब फिक्स, पी आई की वैल्यू 3.14 ही रहेगी। अब अगर मैं नीचे लिख दूं P I equal to P I plus five, तो ऐसा नहीं कि फाइव थ्री पॉइंट वन फोर में ऐड होकर फाइव पी आई की वैल्यू बदल जाएगी, इस लाइन में एरर आ जाएगी, ये लाइन काम ही नहीं करेगी क्योंकि पी आई एक कांस्टेंट वेरिएबल है। और अगर मैं दोबारा से पी आई को डिक्लेयर करना चाहूँगा तो डिक्लेयर भी नहीं होगा, इनिशियलाइज भी नहीं होगा, डिक्लेयर भी नहीं होगा, ये फाइनल वैल्यू रहेगी पी आई की। तो अगर आपको ऐसे वेरिएबल बनाने हैं जिनकी वैल्यू बदली नहीं जा सके तो आप कॉन्स्ट कीवर्ड से बनाएं। कई बार प्रोग्रामिंग में ऐसे वेरिएबल की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर एक्चुअल में हमने पाई आर स्क्वायर को कैलकुलेट कर लिया है इस वाले प्रोग्राम के अंदर। खाली मुझे तो आपको वेरिएबल बनाना सिखाना था, आउटपुट में कुछ ना कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो चलो मैं आपको एक बार इस सभी का आउटपुट दिखा देता हूँ ताकि आपको एकदम बात क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर हम वी एस कोड में आ गए, यहाँ पर हम एक नई फाइल बना लेते हैं, फाइल को नाम देते हैं 8 नंबर की फाइल बनाते हैं और यहाँ पर फाइल का नाम रख लेते हैं हम variables in JavaScript, ओके। और यहाँ पर हमने देखो वही कोड कॉपी करके पेस्ट कर लिया, थोड़ा सा टाइम बचेगा इससे। और ऊपर एक काम करते हैं और यहाँ पर हम एच टी एम एल का स्केलेटन लेकर आते हैं सबसे पहले, और यहाँ पर हम लिख देते हैं variable in JavaScript, title change कर लेते हैं। और यहाँ पर बॉडी टैग के अंदर मैं कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ, टाइम बचेगा। यहाँ पर देखो सबसे पहला वाला, इसका कमेंट हटा देता हूँ और यहाँ से भी हटा देता हूँ। सिंपल है, हमने वर्क कीवर्ड का यूज़ करके बनाया। तो यहाँ पर आउटपुट आ जाएगा हमारे पास 8। क्यों आएगा? क्योंकि ये देखो दोबारा से ए बनाया और इसके अंदर 5 स्टोर हुआ है, लास्ट वाला ही चलेगा। तो eight plus sorry five plus two कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। सी की वैल्यू 8 हो जाएगी। सी को हमने कंसोल में प्रिंट करके देख लिया। सेव करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, ओपन करता हूँ। यहाँ पर मैं ओपन विद लाइव सर्वर और यहाँ पर मैं जाऊँगा राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट के अंदर और यहाँ पर मैं कंसोल में जाकर चेक करूँगा तो मुझे आउटपुट मिल गया। देखो 8 मिल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक बार एरर क्लियर करते हैं, दोबारा से रीलोड करते हैं। देखो 8 आ चुका है आउटपुट। तो अब मैं इसे क्या करता हूँ, वापस से कमेंट बना देता हूँ। तो मैं एक साथ अगर इन सभी लाइन के आगे कमेंट लगाना चाहता हूँ सिंगल लाइन, तो एक तरीका होता है कंट्रोल के साथ फॉरवर्ड स्लैश बटन दबाओ, एक साथ कमेंट लग जाएगा। अब यहाँ पर जो 2 नंबर का तरीका है लेट से, उसको भी दिखा देता हूँ मैं आपको। देखो लेट से बना रखा है, तो देखो जैसे मैंने कमेंट हटाया तो एक ही यहाँ पर एरर आ रही है, आ रही है। देखो सेव करके मैं आपको आउटपुट दिखाता हूँ। सेव किया, देखो यहाँ पर आउटपुट में आपको दिखाई दे रहा है अनकोट सिंटेक्स एरर और यहाँ पर दिखाई दे रहा है identifier A has already been declared. मतलब ए को आपने पहले ही बना रखा है तो फिर इससे क्यों बना रहे हो, मतलब एक बार बना हुआ वेरिएबल दोबारा डिक्लेयर नहीं किया जा सकता, इस एरर का मतलब ये है। तो यहाँ पर आपके पास चॉइस है, या तो इसे हटाओ या फिर इसे हटाओ। तो लास्ट वाला ही गलती से बनाए तो हम इसे हटा देंगे तो एरर हट जाएगी। देखो एरर हट गई, हट गई ना, बट यहाँ पर इसे हम रहने देते हैं और इसे वापस से हम कमेंट बना देते हैं। थर्ड वाला तरीका है जिसमें हम अगर कुछ भी यूज़ नहीं करते हैं, डायरेक्ट बनाते तो बन जाएगा, और इस केस में भी ये लास्ट वाला ही चलेगा, वो वेरिएबल की वैल्यू बदली जा सकती है। सेव करता हूँ, देखो 8 आउटपुट आ गया। इसके बाद देखो लास्ट तरीका था कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ करके वेरिएबल बनाना। तो कॉन्स्ट में मैंने आपको क्या बताया था, देखो यहाँ पर मैं इसे हटाता हूँ कमेंट को, कि वेरिएबल दोबारा डिक्लेयर भी नहीं होगा और रीअसाइंड भी नहीं होगा, मतलब उसकी वैल्यू दोबारा से आप इनिशियलाइज भी नहीं कर सकते। तो इस लाइन में जहाँ मैंने कमेंट हटाया अभी, देखो पाई की वैल्यू 3.14 सेट करी, लेकिन दोबारा से पाई वेरिएबल बनाकर मैं इसके अंदर दोबारा वैल्यू स्टोर करना चाह रहा हूँ, मतलब इक्वल लगा के मैंने लिखा पी आई प्लस फाइव, यानी 3.14 में 5 ऐड हो जाए और वापस उसी में आ जाए, तो ये नहीं आएगा। कारण है ये कॉन्स्ट कीवर्ड से बना है। अगर मैं कॉन्स्ट की जगह लेट लगा दूं कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखो एरर हट जाएगी। ये तो कमेंट की एरर आ रही है, हट गई एरर, क्योंकि लेट में आप रीइनिशियलाइज तो कर ही सकते हैं, बना नहीं सकते दोबारा क्या हुआ, लेकिन वैल्यू तो स्टोर कर सकते हैं ना दोबारा। तो अगर आप चाहते हैं कि एक फिक्स वेरिएबल बनाना जिसकी वैल्यू चेंज ना हो, तो हमेशा काय से बनाए, कॉन्स्ट से, ठीक है। तो मैंने कॉन्स्ट कीवर्ड अगेन लगा दिया। अब इस लाइन में फिर से एरर आ जाएगी। चलिए मैं इसको सेव करके आपको इसका आउटपुट दिखाता हूँ। सेव कर दिया मैंने, देखो यहाँ पर एरर बता रहा है असाइनमेंट टू कांस्टेंट वेरिएबल, मतलब कांस्टेंट वेरिएबल में वैल्यू असाइन करने की कोशिश करें जो कि पॉसिबल नहीं है। ओके, तो इस तरह से आप JavaScript में अलग-अलग टाइप के वेरिएबल बना सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, JavaScript में डिफरेंट टाइप के आप डेटा टाइप को यूज़ कर सकते हैं। अब डेटा टाइप क्या होते हैं, जो कि ये बताते हैं कि उस वेरिएबल में किस टाइप की वैल्यू स्टोर होनी चाहिए। वेरिएबल में वैल्यू को स्टोर करने का भी टाइप होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप कुछ डेटा टाइप का यूज़ कर सकते हैं, उनमें से है सबसे पहले numbers, strings, booleans, array, object and more. तो यहाँ पर सबसे पहले हम अगर हम नंबर की बात करें तो इतनी देर से जो हम प्रोग्रामिंग सीख रहे थे उनमें नंबर्स का तो यूज़ कर रहे थे, हम वेरिएबल बना रहे थे। जैसे हमने लिखा लेट, यहाँ पर लिखते हैं let a equal to two, तो टू क्या है, नंबर। तो ये ए जो वेरिएबल है ना किस टाइप का बना है अभी, इसमें टू स्टोरी, ये एक नंबर टाइप का वेरिएबल है। इसके बाद हमने कॉन्स्ट से भी बनाया था, जो हमने वेरिएबल बनाया था ना ए, इसके अंदर हमने 3.14 शायद पी आई बनाया था, नॉट ए, पी आई बनाया था। इसके अंदर हमने 3.14 स्टोर किया था। तो ये कैसा वेरिएबल बन गया, ये भी नंबर टाइप का वेरिएबल है, ये सब नंबर टाइप के वेरिएबल है, ठीक है। ये भी नंबर है, ये भी नंबर है। अब अगर हम स्ट्रिंग टाइप के वेरिएबल की बात करें तो अगर हम जैसे कोई भी एक वेरिएबल बनाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर बनाया लेट से नेम, इसके अंदर अगर मैं कोई नेम स्टोर कर दूं, जैसे मैं अपना नाम स्टोर कर दूं, इस नेम की जो वैल्यू होगी वो एक स्ट्रिंग होगी। स्ट्रिंग क्या होता है, कलेक्शन ऑफ करेक्टर्स आप स्ट्रिंग कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो करेक्टर्स से मिलकर एक पूरा वर्ड बनाए, ये स्ट्रिंग है। तो ये एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल हो गया। नेम के अंदर क्या स्ट्रिंग स्टोर करी हमने, तो एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल हो गया। ऐसे आप बुलियंस डाटा यानी कि ट्रू फॉल्स भी स्टोर कर सकते हैं वेरिएबल के अंदर। आप एरे बना सकते हैं यानी collection of similar data type, यानी आप सेम टाइप की वैल्यूज को एक साथ स्टोर कर सकते हैं वेरिएबल के अंदर एरे के थ्रू। आप ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी को मैंने एक एग्जाम्पल में समझाया हुआ है, उस एग्जाम्पल को मैं आपको डायरेक्ट दिखा देता हूँ। सीधे हम आ जाते हैं बॉडी के अंदर और यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग के अंदर, क्योंकि यहीं हमने JavaScript यूज़ कर रही है। सबसे पहले हमने एक नंबर वेरिएबल बना रखा है, यहाँ पर हमने लेट में a equal to three point five लिखा हुआ है, तो इसका मतलब एक मेमोरी बनेगी ए, इसके अंदर 3.5 स्टोर होगा। और यहाँ पर हमने एक वेरिएबल बना रखा है नेम, यहाँ पर लेट से नेम बना रखा है तो ये नेम हो गया।
इसके अंदर नेम स्टोर कर रखा है मेरा नाम, ये नाम स्टोर है। ये जब प्रिंट करूँगा वेरिएबल को तो नाम प्रिंट हो जाएगा। तो जब मैंने ए को प्रिंट करा, कंसोल डॉट लॉग से ए को प्रिंट करा, तो आउटपुट मैं यहीं पर लिख देता हूँ। वैसे तो मैं आपको दिखा दूंगा अभी आउटपुट। फिर मैं लॉग से नेम वाले इस वेरिएबल को प्रिंट करूँगा तो इस वेरिएबल में क्या है, मेरा नाम, तो यहाँ पर अभिषेक प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, ये तो हो गया हमारे नंबर डेटा टाइप का एग्जाम्पल कि आप नंबर टाइप के वेरिएबल बना सकते हो। जैसा डेटा स्टोर करोगे ना आप, उसी टाइप का वेरिएबल बन जाएगा। JavaScript में सी लैंग्वेज जैसा नहीं है, पहले इंटीजर, करेक्टर, फ्लोट लगाकर आपको वेरिएबल का टाइप बताना पड़े, यहाँ पर अपने आप हो जाता है। अब देखो यहाँ पर बुलियन डेटा टाइप, हमने लेट से एक वेरिएबल बनाया एक्स और यहाँ पर हमने इसके अंदर ट्रू स्टोर करा है। देखो T R U E true store करा, यहाँ पर वाई वेरिएबल बनाया, इसमें फॉल्स स्टोर है। जब मैं इन्हें प्रिंट करूँगा एक्स और वाई को, तो एक्स की वैल्यू ट्रू है, ट्रू प्रिंट हो जाएगी, वाई की वैल्यू फॉल्स है, फॉल्स प्रिंट हो जाएगी। और आगे जब मैं प्रोग्रामिंग करूँगा तो जब जरूरत पड़ती है हमें कई बार ऐसी कि वेरिएबल के अंदर हमें बुलियन डेटा स्टोर करना पड़ता है, उस समय बुलियन डेटा टाइप की हमें जरूरत पड़ेगी और हम काम में लेंगे। तो आपको पता होना चाहिए ट्रू फॉल्स वगैरह आप स्टोर करा सकते हो, वेरिएबल के अंदर बुलियन डेटा स्टोर करा सकते हो। इसके बाद आता है एरे डेटा टाइप। देखो एरे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर आपने सीखी हुई है तो आपको पता होगा एरे कलेक्शन होता है डेटा का, आप सेम टाइप के डेटा को स्टोर कर सकते हो एक सिंगल वेरिएबल में। इससे पहले आप एक ही वैल्यू एक बार में स्टोर कर रहे थे वेरिएबल के अंदर, जैसे हमने लिखा था ए इक्वल टू टू, तो ए में केवल टू स्टोर होगा। अगर मैं चाहता हूँ ए में टू थ्री फोर फाइव ये स्टोर करना चाहता हूँ तो नॉट पॉसिबल, सिंगल वेरिएबल में पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको एक एरे टाइप का वेरिएबल बनाना पड़ेगा। एक साथ कई सारे नाम स्टोर करना चाहते हैं तब भी पॉसिबल नहीं है एक सिंगल वेरिएबल में, फिर आपको एरे टाइप का वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो समझ में आ गया एरे टाइप का वेरिएबल कब बनाते हैं, जब आप एक सिंगल वेरिएबल में एक साथ सेम टाइप की काफ़ी सारी वैल्यूज स्टोर करना चाहते हैं तो फिर आपको यहाँ पर एरे टाइप का वेरिएबल बनाना पड़ता है। तो कैसे बनाते हैं, अब वेरिएबल बनाने के लिए आप लेट का यूज़ करें, एरे का नाम आप कुछ भी रख रहे हैं, ये एक एरे वेरिएबल हो गया स्टूडेंट नेम, और इसके अंदर आपने ये स्टोर करा राज, कमल, रोहन, सोनू। तो देखो मेमोरी में कुछ ऐसा बनेगा, देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेमोरी है, यहाँ पर एक मेमोरी ब्लॉक बनेगा। इस पूरे ब्लॉक का नाम होगा स्टूडेंट नेम, शॉर्ट में लिख दूँ स्टूडेंट नेम, ये वाला नाम होगा, जैसे वेरिएबल का नाम होता था ऐसे। इसके अंदर ब्लॉक होंगे, एक ब्लॉक, दो ब्लॉक, तीन ब्लॉक और ये चार ब्लॉक, क्योंकि चार नाम है ना, चार ब्लॉक होंगे। इसका एड्रेस होगा जीरो, इसका होगा वन, इसका होगा टू, इसका होगा थ्री। राज होगा जीरो पर, कमल होगा वन पर, रोहन होगा टू पर, सोनू होगा थ्री पर, ऐसे स्टोर हो जाएगा। और नाम होते तो आगे बढ़ जाता। अब अगर मैं कंसोल डॉट लॉग से स्टूडेंट नेम, यानी सबसे पहले मैंने बता दिया कि स्टूडेंट नेम यानी पूरा तो स्टूडेंट नेम है, लेकिन इस स्टूडेंट नेम में से 2 नंबर की लोकेशन पर जो नाम है वो प्रिंट हो जाए, तो 2 पर कौन है, रोहन है ना, रोहन प्रिंट हो जाएगा। एरे में एलिमेंट यानी वैल्यू स्टोर होना स्टार्ट होती है 0 से, फिर आगे चलता जाता है। तो 0 से काउंट करेंगे तो यहाँ पर 0 1 2, 2 नंबर पे कौन है, रोहन, तो रोहन इसका आउटपुट आ जाएगा। इस तरह से आप एरे टाइप के वेरिएबल बना के डेटा स्टोर कर सकते हैं। अब अगर आप यहाँ पर नंबर स्टोर करते हैं तो डबल इन्वर्टेड कॉमा में नहीं आएगा, नंबर डायरेक्ट आएगा 2 3 4, जो भी आप कॉमा लगा लगा के लिख दो तो नंबर स्टोर हो जाएंगे एक साथ। इसके बाद आप ऑब्जेक्ट टाइप के डेटा टाइप का यूज़ कर सकते हैं। देखो ऑब्जेक्ट टाइप के डेटा टाइप का यूज़ कैसे करेंगे, आपने एक पर्सन नाम का यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, इसके अंदर आपने कुछ ऐसे बता दिया, फर्स्ट नेम जो है वो राज होगा, लास्ट नेम सिंह होगा, एज 40 होगी, मोबाइल नंबर कुछ ऐसे होगा, ठीक है। डिटेल में बताऊंगा मैं आपको आगे चल के जब आप JavaScript सीख चुके होंगे। अभी सिर्फ मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ डेटा टाइप के बारे में। तो यहाँ पर आपने एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया। अब अगर आप किसी ऑब्जेक्ट में से डेटा को प्रिंट करना चाहते हैं तो आप ऐसे लिखेंगे कंसोल डॉट लॉग, आपने देखो यहाँ पर लिखा कंसोल डॉट लॉग कुछ इस तरीके से, पर्सन नेम इज, यहाँ पर हमने प्लस ऑपरेटर लगाया। जब हम क्या करते हैं, एक वेरिएबल से स्ट्रिंग को दूसरी वेरिएबल के साथ जोड़ना होता है तब लगाया जाता है ये, ठीक है। इसके बाद हमने बोला कि पर्सन जो है हमारा एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट से जो फर्स्ट नेम में डेटा है वो प्रिंट कर दिया जाए, इस ऑब्जेक्ट का फर्स्ट नेम से जो डेटा है वो प्रिंट कर दिया जाए। फिर हमने बोला प्लस लगाकर एंड, ये जो हम यहाँ लिख रहे हैं ना, ये पर्सन नेम इज एंड, ये एज इट इज दिखाई देगा इस प्लस की वजह से। फिर हमने यहाँ पर mobile number is mobile number, यहाँ पर मोबाइल नंबर पर्सन ऑब्जेक्ट में से मोबाइल वाला जो हमने यहाँ पर लिखा हुआ ना मोबाइल, ये मोबाइल प्रिंट हो जाएगा। जरूरत के हिसाब से डेटा प्रिंट करवा सकते हो और यूज़ कर सकते हो। आगे चल के हम यूज़ करेंगे इस डेटा का। अभी मैं आपको शॉर्टकट में समझा रहा हूँ बात को, ठीक है। तो यहाँ पर ये आउटपुट आ जाएगा। चलो मैं आपको एक बार आउटपुट दिखाता हूँ। तो अगेन मैंने यहाँ पर वी एस कोड को ओपन कर लिया और यहाँ पर मैं एक 9 नंबर की फाइल क्रिएट करता हूँ और इस फाइल का नाम रख लेता हूँ मैं data type in JavaScript. Okay, तो मैंने यहाँ पर 9 नंबर की फाइल बना दी है। अब मैं यहाँ पर एच टी एम एल का स्केलेटन तो लिया हूँ पहले, और यहाँ पर मैं टाइटल को बदल लूँगा, बट अभी रहने देते हैं, टाइम ख़राब नहीं करते हैं। और यहाँ पर हम बॉडी टैग में जाते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ मैं कोड को। कोड आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको जो भी समझाया उसका आउटपुट आपको दिखाई दे जाएगा। तो मैं यहाँ पर पहले थोड़ा सा इसे सही कर देता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पर इसे सेव कर दिया है। सेव करने के बाद हम राइट क्लिक करते हैं, ओपन विद लाइव सर्वर पर क्लिक करते हैं और अगेन यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे और इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाते हैं और यहाँ पर हम कंसोल पर क्लिक करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखो आपको आउटपुट दिखाई दे गया है 3.5। ये 3.5 क्या है, जो हमारा फर्स्ट वाला आउटपुट था वो, फिर मैंने नेम प्रिंट करा था अपना, फिर मैंने बुलियन वैल्यू को प्रिंट करा था ट्रू और फॉल्स, वो दिखाई देगा। फिर यहाँ पर देखो रोहन दिखाई दे रहा है। जब हमने एरे वाला एग्जाम्पल समझा था उसमें हमने 2 नंबर की पोजीशन पे जो नाम था उसे प्रिंट करा था वो है ये। और इसके बाद लास्ट में हमने ऑब्जेक्ट यहाँ पर प्रिंट कर रखा था, तो यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट से डेटा निकल के आया नेम और मोबाइल नंबर, ठीक है। एरे कैसे बनाते हैं वो मैंने आपको सिखाई दिया। यहाँ पर देखो एरे बना रखा है और मैंने यहाँ पर पूछा है 2 नंबर की पोजीशन पर कौन है, रोहन। अगर मैं यहाँ पर पोजीशन चेंज करके 3 कर देता हूँ और सेव करता हूँ तो इस बार आपको आ, क्या नाम है ये, आ, सोनू दिखाई देगा। देखो यहाँ पर सोनू हो गया, ओके। और इसके बाद देखो ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के अंदर भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर डेटा को चेंज कर सकते हैं, जैसे फर्स्ट नेम, और यहाँ पर आप चाहो तो मोबाइल नंबर की जगह लास्ट नेम भी एक्सेस कर सकते हैं। तो ऐसे आप ऑब्जेक्ट के अंदर से डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हमने जाना कि किस तरीके से आप आउटपुट को प्रिंट कर सकते हैं। साथ ही मैंने आपको वेरिएबल के बारे में बताया और इसके बाद मैंने आपको डेटा टाइप के बारे में बताया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में केवल इतना ही। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए, और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.